Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Tata Play की, जिनको कि पहले Tata Sky के नाम से जाना जाता था। इन्होंने Google के साथ पार्टनरशिप करके home security Solution business में entry की है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई इनके कौन-कौन से सॉल्यूशन होंगे और अगर आप उनको लेते हैं तो आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई Tata Play करती क्या है, तो Tata Play को शायद आप अभी भी Tata Sky के नाम से जानते हो, क्योंकि जनवरी 2022 से पहले इनका नाम Tata Sky होता था, जो कि जनवरी 2022 में बदल करके Tata Play कर दिया गया था। ये एक joint venture है Tata Sons Private Limited और TFCF यानी कि Twenty-First Century Fox, जो कि अब Walt Disney के अंतर्गत आती है। तो इनके बीच में एक joint venture है जिसको कि 2001 में इनकॉर्पोरेट किया गया था और इन्होंने अपनी सर्विसेज 2006 से शुरू करी थी। ये भारत के लीडिंग डायरेक्ट टू होम जो Pay TV है उसके प्रोवाइडर हैं। इसके अलावा ये टाटा बिंज के द्वारा OTT services भी प्रोवाइड करते हैं। और अगर इनके कस्टमर्स की बात की जाए तो इनकी जो फुटप्रिंट्स हैं पूरे इंडिया में फैले हुए हैं और लगभग इनके 2.3 करोड़ कस्टमर्स हैं। और अगर इनकी सर्विसेज की बात करें तो आप डायरेक्ट टू होम जो इनका सेट टॉप बॉक्स होता है उसके थ्रू आप वेरियस चैनल्स देख सकते हैं। इनकी ऐप आती है जिसके थ्रू आप अपने मोबाइल से टीवी देख सकते हैं। Tata Play बिंज जो है उसके थ्रू आप OTT प्लेटफॉर्म्स जैसे कि हॉटस्टार, हंगामा और जो डिफरेंट OTTs होते हैं उनको आप एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा इनका बियॉन्ड DTH services भी है, जैसे वीडियो ऑन डिमांड प्रोवाइड करते हैं, HD services provide करते हैं, इनके काफी सारे चैनल्स हैं। तो ये इनका मेन बिजनेस है। और अगर हम भारत में ओवरऑल बात करें कि भाई कितने डायरेक्ट टू होम के सब्सक्राइबर्स हैं, तो जून 2021 तक ये लगभग 7 करोड़ के आसपास थे, जबकि दिसंबर में जो ये नंबर आया था उसके हिसाब से ये 6 करोड़ पिचासी लाख के आसपास रह गए थे, यानी कि सब्सक्राइबर की कमी हो रही है। और आप शायद नोटिस भी कर रहे होंगे क्योंकि ज्यादातर लोग अब OTT से एंटरटेन करते हैं अपने आप को और काफी सारे कस्टमर्स ने अपने जो डायरेक्ट टू होम कनेक्शन है उसको कम किया है, जो कि इनके नंबर्स में देखा जा रहा है। लेकिन अगर अभी भी सबसे बड़े मार्केट शेयर की बात की जाए तो वो Tata Sky के पास है। दिसंबर 2021 के डेटा के हिसाब से इनके पास 33.48% मार्केट शेयर था। यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे भारती टेलीमीडिया दिखेगा यानी कि एयरटेल, तीसरे नंबर पे आपको यहाँ पे डिश टीवी दिखेगा और चौथे नंबर पे सन डायरेक्ट टीवी, जिनका कि सदर्न इंडिया में ज्यादा रीच है। और इसके अलावा ये तो सब हो गए Pay TV, और इसके अलावा लगभग 4 करोड़ के आसपास सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो कि दूरदर्शन का जो फ्री DTH services है उनके सब्सक्राइबर हैं। तो ओवरऑल जो सब्सक्राइबर्स हैं हम बोल सकते हैं कि 7 करोड़ पे सब्सक्राइबर और 4 करोड़ के आसपास फ्री सब्सक्राइबर, यानी कि 11 करोड़ के आसपास के डायरेक्ट टू होम के सब्सक्राइबर हैं इंडिया में।
तो ये तो बात हुई डायरेक्ट टू होम यानी कि जो सैटेलाइट के द्वारा टीवी दिखाया जाता है। इसके अलावा अगर केबल टीवी की बात करें यानी कि जो केबल के जरिए टीवी दिखाया जाता है तो उसमें सबसे जो बड़े प्लेयर हैं दिसंबर 2021 के डेटा के हिसाब से जीटीपीएल हैथवे सबसे बड़ा प्लेयर है, जिनके की लगभग 79 लाख के आसपास सब्सक्राइबर हैं। दूसरे नंबर पे आपको सिटी नेटवर्क दिखेगा 74 लाख सब्सक्राइबर के आसपास। फिर हैथवे डिजिटल, डेन नेटवर्क और दूसरे अन्य प्लेयर्स आएंगे। लगभग तेरह ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके की एक मिलियन यानी कि दस लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। और ओवरऑल सब्सक्राइबर की बात की जाए कि भाई कितने लोग भारत में जो केबल टीवी के जरिए टीवी देखते हैं तो लगभग साढ़े चार करोड़ से लेकर के चार करोड़ साठ लाख तक के सब्सक्राइबर हैं। और अगर कंपैरेटिवली हम इंटरनेट सब्सक्राइबर की बात करें भारत में तो आज की डेट में यानी कि दिसंबर 2021 के डेटा के हिसाब से लगभग बयासी करोड़ नब्बे लाख यानी कि तिरासी करोड़ हम बोल सकते हैं इंटरनेट सब्सक्राइबर है। इसमें सबसे ज्यादा ऑब्वियसली रिलायंस जियो है क्योंकि उनके सबसे ज्यादा मोबाइल सब्सक्राइबर है, यानी कि वायरलेस और वायर्ड दोनों इंटरनेट को माना जाए तो रिलायंस के लगभग बयालीस करोड़ सब्सक्राइबर है। उसके बाद भारती एयरटेल दिखेगा तेईस करोड़ सब्सक्राइबर के साथ, वोडाफोन आइडिया लगभग चौदह करोड़ सब्सक्राइबर के साथ जो कि इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइड करते हैं। और इसके बाद आपको बीएसएनएल, एट्रिया, हैथवे और यू ब्रॉडबैंड वगैरह कुछ छोटे प्लेयर दिखाई देंगे। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की तो जनवरी में जब Tata Sky ने अपना नाम बदल करके Tata Play किया था तो उसका पर्पस था कि ये दूसरे बिजनेसेस में भी एंट्री करना चाहते थे और अब उसको ध्यान में रखते हुए इन्होंने अनाउंस किया है कि ये होम सिक्योरिटी जो सॉल्यूशन बिजनेस है उसमें एंट्री करेंगे। और इसके लिए इन्होंने Tata Play Secure और Tata Play Secure प्लस करके दो जो इनके प्रोग्राम हैं वो भी लॉन्च किए हैं। इसके लिए इन्होंने जो टेक मेजर कंपनी है Google, उनके साथ पार्टनरशिप करी है और ये अपने सब्सक्राइबर के लिए जो Tata Play Secure प्लस के सब्सक्राइबर होंगे उनके लिए Google का जो फेमस नेस्ट सिक्योरिटी कैमरा है वो भी प्रोवाइड करेंगे। और इनिशियली ये अपनी जो सर्विसेज हैं दस के आसपास सिटीज में शुरू करेंगे, जिसमें कि मुंबई, नवी मुंबई, थाने, पुणे, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर, कलकत्ता, लखनऊ, जयपुर और दिल्ली प्लस एनसीआर के एरियाज शामिल होंगे। और अब अगर बात की जाए Tata Play Secure plus service की, जो कि इनकी प्रीमियम सर्विस है, ये एक बंडल सर्विस होगी जिसमें आपको तीन चीजें मिलेंगी। एक तो बैटरी पावर्ड Google नेस्ट का कैमरा मिलेगा, इसके अलावा आपको एनुअल Nest Aware subscription मिलेगी और तीसरी चीज इसमें आपको मिलेगी Google Nest Mini, जैसे कि अमेजॉन का एलेक्सा होता है या एप्पल का सीरी होता है, similarly Google Nest Mini Google का आता है। ये तीनों चीजें आपको Tata Play Secure प्लस की सब्सक्रिप्शन के साथ मिलेंगी। इसमें जो नेस्ट कैमरा और Nest Aware subscription होगी, ये दोनों मिलकर के काम करेंगे और आपके घर को मॉनिटर और सेफ रखेंगे। और अगर कॉस्ट की बात की जाए तो इसमें ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए लिए जाएंगे Google नेस्ट कैमरे के लिए और इसके साथ आपको जो नेस्ट अवेयर की बेसिक, बेसिक सब्सक्रिप्शन है वो दो महीने के लिए फ्री मिलेगी।
और उसके बाद जब दो महीने हो जाएंगे तो आपको मंथली बेसिस पे नेस्ट अवेयर के जो प्लान्स हैं, जिसकी की कीमत तीन हज़ार से पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के बीच में है, डिपेंड करता है कि आप कितनी वीडियो स्टोरेज चाहते हैं। आप अगर एक महीने की वीडियो स्टोरेज चाहेंगे तो आपको कम प्राइस लगेगा, अगर साठ दिन की वीडियो स्टोरेज आपको चाहिए होगी तो आपको ज़्यादा सब्सक्रिप्शन प्राइस देना पड़ेगा। तो दो महीने के बाद आपको ये खरीदनी पड़ेगी। और तीसरी चीज इसमें जो Google Nest Mini डिवाइस है, जिसकी कीमत कीमत लगभग फोर्टी फोर नाइनटी नाइन यानी कि फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज है, ये आपको कंप्लीटली फ्री मिलेगी। तो ओवरऑल अगर आप Tata Play Secure प्लस की सब्सक्रिप्शन चाहते हैं तो आपको चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए देने पड़ेंगे और ये सभी सर्विसेज आपको फ्री मिलेंगी। और अगर इसके फीचर्स की बात की जाए तो जो Google Nest Camera है उसकी तरफ से आपको पर्सन, एनिमल, व्हीकल के अलर्ट मिलते हैं। ऑन डिवाइस आपको प्रोसेसिंग होगी, अलग से किसी डिवाइस में आपको इसको लिंक नहीं करना पड़ता है। टू वे कम्युनिकेशन ये प्रोवाइड करता है क्योंकि इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर हैं। वेदर की रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, हाई डेफिनेशन इसमें विजन होता है, नाइट विजन सपोर्ट प्रोवाइड की जाती है, ये वाटर रेजिस्टेंट होता है इसका जो कैमरा है। और इसके अलावा ये बैटरी पावर्ड है, यानी कि आप जहां पर भी घर के किसी भी हिस्से में या ऑफिस के किसी भी पार्ट में अपने डिवाइस को रखना चाहते हैं आप इसको रख सकते हैं। और इवन अगर पावर कट होता है तब भी आपकी रिकॉर्डिंग स्टॉप नहीं होगी। तो बैटरी पावर्ड इसका एक बहुत ही यूनिक फीचर है। इसके अलावा इसमें net Nest aware security feature होंगे जो कि आपको फैमिलियर जो फेस डिटेक्शन है उसमें हेल्प करेंगे। अगर आपके रिलेटिव और फ्रेंड्स वगैरह आते हैं तो उसको ही आइडेंटिफाई करेगा। और इसके अलावा 30 दिन से 60 दिन की जो वीडियो हिस्ट्री है वो आपको मिलेगी, डिपेंडिंग अपॉन कि आप कौन सा प्रोग्राम चूज करते हैं। शुरू में बेसिक मिलेगी तो उम्मीद है कि वो शायद 30 डेज की होगी, हालांकि ये आपको जो Tata Play है उनकी टीम से चेक करना पड़ेगा। इसके अलावा जो Tata Play है वो पूरे का पूरा इनकी मेंटेनेंस, सेटअप, आफ्टर सेल्स और दूसरी जो सर्विसेज हैं नेस्ट कैम कैमरे की और नेस्ट मिनी की, वो सभी ये Tata Play मैनेज करेगा। और अब अगर बात की जाए Tata Play Secure की, तो ये इनका रेगुलर प्लान होगा। इसमें यूजर्स को जो Google का Nest Camera है वो नहीं मिलेगा और इसकी जगह पे इनको Tata Play का Secure कैमरा मिलेगा और Tata Play की ही Secure सब्सक्रिप्शन मिलेगी, जिसमें कि 999 कैमरे के चार्ज किए जाएंगे और 99 रुपीस पर मंथ आपको जो Tata Play की Secure सब्सक्रिप्शन है उसके लिए देने होंगे। इसमें अगर कॉमन फीचर्स की बात की जाए तो जैसे अलर्ट्स आपको मिलेंगे, कैमरा इसमें कोई भी साउंड या मोशन डिटेक्ट करेगा, सात दिन की आपको स्टोरेज मिलेगी, twenty four into seven live feed मिलेगी, टू वे कम्युनिकेशन होगा, उसके बाद उसके अलावा जो टाइम लैप्स व्यू होते हैं, एक्सपेंडेबल स्टोरेज है, ये सभी आपको मिलेगी। हालांकि जो Secure प्लस है उसमें Google के कैमरे के साथ बहुत सारे एडवांस्ड फीचर मिलेंगे, लेकिन ये बेसिक आपकी जरूरत जो होती है सिक्योरिटी की उसको पूरा करेगा।
और अगर Tata Play Secure Plus की बात की जाए तो ये ऑलरेडी आपको Tata Play की वेबसाइट से आप इसको बुक कर सकते हैं, 23 जून से ये स्टार्ट हो गया है। और अगर इसमें कलर की बात की जाए तो अभी के लिए ये सिंगल कलर में ही आपको अवेलेबल होगा, यानी कि स्नो कलर का जो कैमरा है वो आपको इसमें मिलेगा। और Tata Play Secure की बात की जाए तो उसकी जो सब्सक्रिप्शन है वो 28 जून से आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.